शेर बहादुर, ये नाम है आपके नेपाल का प्राइम मिनिस्टर का, और वो अभी भारत के दौरे पे हैं, जिसमें अभी हाल फिलहाल में उन लोगों ने मतलब भारत और नेपाल ने बहुत सारे एमओयू और एग्रीमेंट पे साइन किया है। एक एक करके समझते हैं कि वो सारे एग्रीमेंट हैं क्या और इससे क्या इंपॉर्टेंस रखता है आगे फ्यूचर में इंडिया के लिए। देखिए, पहला जो एग्रीमेंट है वो हुआ है 35 किलोमीटर लंबा एक बॉर्डर का रेल नेटवर्क के लिए, यानी पटरी बिछाने का बात हुआ है, जो कि नेपाल से और बिहार को जोड़ेगा एक साथ। और आपको पता होना चाहिए कि ऐसा एक पटरी ऑलरेडी मौजूद है, पर दिक्कत उसमें यह है कि वो समय के साथ बहुत पुराना हो चुका है और अब नया पटरी बनाने का ज़रूरत पड़ रहा है ताकि कम्युनिकेशन जो दोनों देश उसको समय के साथ बढ़ाया जा सके। और ये इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि देखिए नेपाल और इंडिया का ऐसा रिलेशनशिप है ना कि कोई भी यहाँ पे आना जाना लगा रहता है, खासकर टूरिज़्म के लिए। और यहाँ पे दिक्कत इस बात का होता है ना कि कुछ आतंकवादी भी इस रेल लाइन को यूज करते हैं, वो नेपाल जाते हैं और नेपाल से रेल पटरी के जरिए इंडिया में दाखिल हो जाते हैं, जो कि इंडिया के लिए कंसर्निंग इशू। और इस पर नेपाल और इंडिया ने पहले ही बात कर लिया है कि कोई भी बंदा जो नेपाली है उसको इंडिया आने में कोई दिक्कत नहीं होगा, पर अगर कोई बंदा नेपाल में बाहर से आया है उसको अगर इंडिया आना है इसका रेल नेटवर्क के जरिए तो उसको बहुत ज़्यादा दिक्कत का सामना फेस करना पड़ेगा। अब देखते हैं कि इसमें आगे क्या होता है। इसके अलावा देखिए एक बहुत ही बड़ा डील हुआ है इंडिया और नेपाल के बीच में, जो कि है एक कह सकते हैं कि डबल सर्किट का ट्रांसमिशन लाइन है, यानी बिजली का जो लाइन बिछता है और वो बिजली घर होता है, ये सब चीज़ों का एक पूरा का पूरा फैक्ट्री सेटअप होने का बाद चल रहा है, जो कि 90 किलोमीटर लंबा होगा, यानी इतना लंबा ट्रांसमिशन लाइन होगा। इसमें फ्यूचर में चल के इंडिया और नेपाल दोनों मिल के इसको डेवलप कर सकता है और हो सके तो इंडिया इसमें नेपाल को अपना बिजली भी बेच सकता है, जिससे अल्टीमेटली इंडिया को बहुत ज़्यादा फायदा पहुंचने वाला है। इसके अलावा जो इंडिया ने अपना समय में, यानी मोदी जी ने जब से काम धाम संभाला है इंडिया का, तब से इंडिया पेमेंट सिस्टम का मामला में बहुत आगे निकल चुका है, जिसमें अभी हाल ही में इंडिया का जो रुपए कार्ड है उसको नेपाल के अंदर लॉन्च करने का बात चल रहा है, ताकि ये कहीं ना कहीं पीपल टू पीपल, यानी केवल एक नेशन होता है कि देश, यानी एक गवर्नमेंट दूसरे गवर्नमेंट को रिकॉग्नाइज करती है और एज फ्रेंडली नेशन मानती है, पर पीपल टू पीपल लिंकेज बहुत कम होता है। और ऐसा लिंकेज तभी बन पाता है ना जब एक्चुअली में बॉर्डर सट रहा होता है, और इंडिया नेपाल का बॉर्डर सटता है तो यहाँ पीपल टू पीपल लिंकेज होना चाहिए इंडिया और नेपाल के बीच में। इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर मोदी ने क्या किया है कि नेपाल का जो डिसीजन है इंटरनेशनल सोलर अलायंस को बनाने का, उसको पे भी हाँ भर दिया है, और ये मिला के 105 कंट्री हो गया है जो इस पे साइन किया है। अब जिनको नहीं पता इंटरनेशनल सोलर अलायंस क्या है, तो देखिए प्राइम मिनिस्टर मोदी जी का ये विज़न है कि इंडिया और जितने भी पृथ्वी में देश हैं, उन सभी देशों में सोलर पावर प्लांट लगा दिया जाएगा। और उस सोलर पावर प्लांट का जो भी बिजली बनेगा उसको समुद्र के नीचे से तारों के जरिए दूसरे देश में पहुंचाया जाएगा। इससे होगा कि पृथ्वी में जिस साइड भी रोशनी होगा और जिस साइड अंधेरा होगा तो रोशनी वाला साइड बिजली खुद बनाएगा और अंधेरे वाले साइड में भेजेगा और अंधेरा वाला साइड उसको यूज करेगा रात भर। लेकिन जब अगला दिन वो सुबह होगा तब वो बाकी देश जो अभी अंधेरा में है उनको बिजली पहुंचाएगा। यानी पूरे पृथ्वी में सोलर पावर प्लांट लगाने का बात चल रहा है और इस पर करीब सौ देशों ने साइन कर दिया है और इसमें एक सौ पाँचवा देश बना है नेपाल। ये तो वो बातें हो गई जो एक्चुअली में नेशन के बीच में डील हुआ है। पर्सनली अगर बात किया जाए तो मोदी जी ने नेपाल के जो प्राइम मिनिस्टर है उनको एक पहाड़ी स्कूल का मिनिएचर पेंटिंग गिफ्ट किया है। ये मिनिएचर पेंटिंग होता है कि हाथ से बनाया जाता है और ये उनको गिफ्ट किया है दोनों लीडर ने। बीच में ये होता है उनका अपना व्यक्तिगत मामला और इस पर ना घुसा जाए तो अच्छा है। अब इसमें आप मुझे बताइए कि आपको क्या लग रहा है, ये डील सही है या नहीं है, या फिर इसमें कुछ और डील होना चाहिए था जो आप सोच रहे थे कि हो लेकिन नहीं हुआ। आप ये विचार अपना कमेंट सेक्शन में बताइए। आपने मुझे इतना समय दिया इसके लिए थैंक यू वेरी मच.